Welcome to Edunachal daily current affair series और आज है 29th ऑफ जून। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, Guillain Barre syndrome is reported to be associated with which vaccine? ध्यान से पढ़िएगा, गिलियन बैरे सिंड्रोम की हम बात कर रहे हैं। ऑप्शन है आपके सामने एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड वैक्सीन या कोवैक्सीन, स्पुतनिक या फिर सिनोवेक। इन चारों में से किसकी वजह से ये सिंड्रोम लोगों में देखा गया? तो हमारा सही आंसर यहाँ पे होगा option A, AstraZeneca Oxford vaccine. ये जो वैक्सीन है जिन लोगों को लगाई गई उनमें से कुछ लोगों में रेयर केसेस में गुलियन बैरे सिंड्रोम देखा गया। जैसे हमारे इंडिया में ब्लैक फंगस डिसीज हो रही थी लोगों को स्टेरॉइड्स की वजह से, सेम उसी तरह एस्ट्राजेनेका वैक्सीन की वजह से गिलियन बैरे सिंड्रोम लोगों में देखा गया, जिसकी वजह एक तरह से इम्यून सिस्टम में कमजोरी आना, आने लगती है लोगों में। ये न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है। किस तरह से ये होता है तो हम देख लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर। यहाँ पे आप देखेंगे हमारी जो नर्व्स होती हैं उन नर्व्स पर इस तरह की एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है। ये प्रोटेक्टिव लेयर अगर हटा दी जाए तो हमारी नर्व्स में सीरियस डिसऑर्डर हो सकता है। यहाँ पर आप देखिएगा जो ये एस्ट्राजेनेका वैक्सीन थी इसकी वजह से जिन लोगों में गिलियन बैरे सिंड्रोम देखा गया उनकी जो प्रोटेक्टिव शेल थी वो इस तरह से टूटने लगी, डैमेज होने लगी और हमारा जो नर्वस सिस्टम है वो पूरा का पूरा एक्सपोज हो गया, जिसकी वजह से डैमेज काफी ज्यादा देखा गया। क्या-क्या इसके सिम्टम्स थे? लिम्ब में वीकनेस आना, स्वेलोइंग में डिफिकल्टी होना, shortness of breath, flaccid paralysis यानी एक्सट्रीम कंडीशंस में बॉडी पैरालिसिस भी हो सकती है। किस रीजन में ये देखा गया? बेसिकली यूरोप और यूके के कुछ इलाकों में पेशेंट्स में इसका शिकायत देखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करेंगे, what is the turnover limit of small and medium companies as per the definition issued by the corporate affairs ministry. अभी अभी गवर्नमेंट ने स्मॉल और मीडियम कंपनीज का जो टर्नओवर लिमिट था वो बढ़ा दिया है। बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो यहाँ पर आप देखिएगा पहले 50 करोड़ का टर्नओवर लिमिट इनका होता था, अब 250 करोड़ तक कर दिया गया है। और बोरोइंग्स ये 10 करोड़ तक कर सकते थे, अब 50 करोड़ रुपीस तक बोरोइंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर टर्नओवर बढ़ा के किया गया है 250 करोड़ रुपीस, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। किसने किया है ये? तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंतर्गत स्मॉल एंड मीडियम कंपनीज आती हैं। बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि स्मॉल एंड मीडियम कंपनीज से रिलेटेड, एमएसएमई से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे गए हैं। थर्ड क्वेश्चन है, which organisation has released the report titled World Drug Report 2021? ये रिपोर्ट रिलीज की गई है यूएनओडीसी, यानी ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। यूएनओडीसी क्या है? United Nations Office on Drugs and Crime. Remember, United Nation Office on Drugs and Crime के द्वारा वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट रिलीज की गई है 2021 में। इस रिपोर्ट के मुताबिक कहा गया है कि 275 मिलियन पीपल जो है वो ड्रग्स को पूरे वर्ल्ड में यूज करते हैं और लगभग 36 मिलियन पीपल उन ड्रग्स की वजह से सफर कर रहे हैं। कई तरह के डिसऑर्डर्स उनकी बॉडी में देखे गए हैं। लास्ट 24 इयर्स में कैनबिस की जो पोटेंसी है वो बहुत ज्यादा इंक्रीज हुई है, लगभग 4 टाइम्स डिमांड जनरेट हो गई है। इसका मतलब है लोगों ने कैनबिस को कंज्यूम करना ज्यादा कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which union ministry implements the Nasha Mukt Bharat Abhiyan? Nasha Mukt Bharat Abhiyan ये शुरू किया गया है ministry of social justice and empowerment के द्वारा। याद रखिएगा, फैमिली वेलफेयर आंसर सही नहीं होगा, सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट के द्वारा ये स्टार्ट किया गया है नशा मुक्त भारत अभियान। यूनियन सोशल जस्टिस मिनिस्टर ने रिसेंटली इसे लॉन्च किया अपनी वेबसाइट पर नशा मुक्त भारत अभियान के नाम से, जो कि नोडल मिनिस्ट्री है drug demand reduction in India के लिए। आगे बात करेंगे, फिफ्थ क्वेश्चन है, according to INDRA what is the projected GDP growth rate of Indian economy for 2021-22? हमने पहले भी इस बारे में डिस्कस किया था, आज हम फिर से ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। 9.6% प्रोजेक्ट की गई है जीडीपी इंडिया की इंडिरा यानी इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jharkhand state cricket association has signed MOU with SAIL to set up state's third international cricket stadium in which city? आपको अगर याद हो तो कल हमने लास्ट में कैप्सूल डिस्कस किया था जिसमें हमने पढ़ा था कि झारखंड स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन ने एमओयू साइन किया है सेल के द्वारा, सेल के साथ मिलकर, और ये सेल है बोकारो में। तो बोकारो सिटी में झारखंड का तीसरा इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम स्टार्ट होने वाला है, राइट। यहां पर आगे बढ़ते हैं। The encrypted messaging application Wickr has been acquired by which tech giant? Wickr एक मैसेजिंग एप्लीकेशन है, अभी अभी इसे एक्वायर कर लिया गया है। तो किसने एक्वायर किया है? तो हमारा आंसर यहाँ पे है अमेजन। अमेजन ने इसे एक्वायर किया है और अब ये इसका डेवलपमेंट पूरा का पूरा देखेगा। क्या इसके फायदे हैं? ये सिक्योर कम्युनिकेशन प्रोवाइड करता है बिजनेस या फिर गवर्नमेंट एजेंसीज या इंडिविजुअल्स के लिए जो लोग हाइब्रिड वर्क एनवायरनमेंट्स में रहते हैं और कोविड पैंडेमिक की वजह से सारा का सारा काम डिजिटली कर रहे हैं। तो एक एनक्रिप्टेड मैसेजेस होना चाहिए, अपना जो मैसेजिंग एप्लीकेशन है वो पूरी तरह से सेफ एंड सिक्योर होना चाहिए ताकि कोई भी डेटा थर्ड पार्टी तक रिलीज ना हो सके। तो ये अमेजॉन वेब सर्विसेज के द्वारा ही इसे डील किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ashgabat was named the world's most expensive city for foreign workers in Mercer Cost of Living Survey recently. Mercer Cost of Living Survey ये एक रिपोर्ट जारी हुई है जिसमें अशगाबत जो है वो वर्ल्ड की सबसे ज्यादा एक्सपेंसिव सिटी मानी गई है फॉरेन वर्कर्स के लिए। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मुंबई को कौन सी रैंकिंग मिली है।
ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर है हमारा option C seventy eighth rank Mumbai को मिली है। ये चार्ट में आप देख सकते हैं। सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव सिटीज़ में पहले नंबर पर है अशगाबत, जो कि तुर्कमेनिस्तान में है। फिर है हांगकांग, जो कि चाइना में है। बीरत लेबनान में है। टोक्यो जापान में है और ज्यूरिक स्विट्जरलैंड में है। ये टॉप फाइव है, जिसमें अशगाबत जो है वो फ़र्स्ट पर है। और अगर हम बात करते हैं इंडिया की कुछ सिटीज़ की या एशिया में कुछ सिटीज़ की तो ढाका जो कि बांग्लादेश में इसकी रैंकिंग है फोर्टीथ इंडिया में मुंबई की रैंकिंग है सेवेंटी एट न्यू दिल्ली की रैंकिंग है 117, चेन्नई 158 रैंक पर है बेंगलुरु 170 रैंक पर है और कोलकाता 181 रैंक पे है। साथ ही साथ ये भी जान लेते हैं कि लीस्ट एक्सपेंसिव सिटीज़ कौन कौन सी हैं। तो 2009 रैंक 209th rank पर है बिश्केक जो कि किर्गिस्तान में है और 208 पर है लुसाका जाम्बिया में है। यानी कि टोटल जो रैंकिंग है वो टू 209 सिटीज़ के बीच में दी गई थी, इसीलिए लीस्ट नंबर पे बिश्केक है। तो याद रखिएगा टोटल 209 सिटीज़ को रैंकिंग दी गई है और किसके द्वारा दी गई है? Mercer cost of living survey के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following bank has partnered with Paisa Bazaar to launch startup step up credit card Paisa Bazaar ने किसके साथ पार्टनरशिप की है? क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा SBM bank option B SBM bank के साथ इन्होंने पार्टनरशिप की है पैसा बाज़ार ने, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लेंडिंग मार्केट प्लेस है क्रेडिट स्कोर प्लेटफॉर्म है। तो एसबीएम बैंक जो कि इंडिया में है, ये एक यंगेस्ट यूनिवर्सल बैंक है, जिसने एक step up credit card launch करने के लिए डील की पैसा बाज़ार के साथ। क्या करेंगे ये लोग? ये क्रेडिट बिल्डर प्रोडक्ट डिज़ाइन करेंगे कंज्यूमर्स के लिए, जिसमें लिमिटेड एक्सेस हो सके फॉर्मल क्रेडिट की, ताकि इनएलिजिबल जो क्रेडिट स्कोर होता है, उसे थोड़ा बाहर रखा जा सके, लिमिटेड एक्सेस ही प्रोवाइड की जाएगी। अगला हमारा क्वेश्चन होगा who among the following has won the 2021 Styrian Grand Prix Styrian Grand Prix की बात चल रही है तो यहाँ पर जो विनर है वो है ऑप्शन ए मैक्स वर्स्टैपन ये आप देख सकते हैं इमेज में मैक्स वर्स्टैपन इन्होंने 2021 का स्टीरियन ग्रैंड प्रिक्स जीता है फार्मूला वन सीज़न में राइट तो ये भी पूछा जा सकता है कि मैक्स वर्स्टैपन का संबंध किससे है? तो ये फार्मूला वन रेसिंग से संबंधित है। आगे हमारा क्वेश्चन है name the author of the book fiercely female the Dutee Chand story कौन इसके राइटर हैं? तो यहाँ पर आप इमेज पे देख सकते हैं जर्नलिस्ट संदीप मिश्रा। इन्होंने ये बुक लिखी है fiercely female the Dutee Chand story ये इंडियन स्पोर्ट एथलेटिक्स में है तो दुती चंद किससे संबंधित है ये भी आपको याद रखना है। इनके ऊपर इन्होंने बहुत ही अच्छी बुक लिखी है इंडियन स्पोर्ट में आइकॉनिक फिगर के रूप में दुती चंद उभर के आई हैं।
अगला क्वेश्चन है who has becomes joint top scorer in men's international football. तो मेंस इंटरनेशनल फुटबॉल में जो विनर है वो है Cristiano Ronaldo. Joint top scoring men's international player of all time का खिताब इनके नाम हो गया है। He is currently tied with Iran legend Ali Daei. Ali Daei के साथ इन्होंने अभी टाई अप किया है। Who scored 109 times in 149 matches between 1993 and 2006. इसके बाद हम बात करेंगे who has been granted this year Spanish Princess of Austria's Literature Award. ये अवार्ड मिला है फ्रेंच के ऑथर इमैनुअल कैरेरे को। किसे? इमैनुअल कैरेरे, ये कि फ्रेंच के ऑथर हैं। Popular for his non-fiction books in a high literary vein, has been granted this year Spanish Princess of Austria's Literature Award. Awards पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में, तो आपको याद रखने होंगे। आगे बढ़ते हैं, who has been honored with the highest civilian award of Mongolia, the Order of Polar Star. ये अवार्ड पहले भी एग्जाम में पूछा गया है, तो इस साल ये अवार्ड दिया गया है MD and chairman R K Sabharwal को। ये है इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड यानी EIL के चेयरमैन और एमडी हैं आर के सबरवाल। इन्हें इस highest civilian award of Mongolia the Order of Polar Star by His Excellency से सम्मानित किया गया है। तो आपको नाम याद रखना होगा आर के सबरवाल जी। इमेज में आप देख सकते हैं किस तरह से मंगोलिया से इन्हें ये अवार्ड मिला है। आखिरी क्वेश्चन है, which Indian state has become the first state in the country to be rabies free? India का वो पहला स्टेट आपको बताना है जिसने सबसे पहले रेबीज फ्री डिक्लेयर कर दिया है खुद को, तो आंसर है गोवा। गोवा में रेबीज पूरी तरह से खत्म हो गया है और गोवा के chief minister doctor Pramod Sawant ने गोवा को रेबीज फ्री स्टेट डिक्लेयर कर दिया है। तो आज के लिए बस इतना ही। काफी इंपॉर्टेंट हमने फैक्ट्स को पढ़ा। जुड़े रहिए हमारे साथ, कल फिर हाजिर होंगे नई खबरों के साथ।